क्या आप भी अपने fridge में बार बार cockroach को देखकर थक गए हैं, परेशान हो गए हैं? तो बिल्कुल टेंशन लेने की बात नहीं है। इस वीडियो में आपको हम बताएँगे घरेलू नुस्खे जो आपके बहुत ही काम के होने वाले हैं। ये बात तो ज़रूरी है कि cockroach या तिलचट्टे जैसे कीड़े को उन जगहों से पूरी तरीके से दूर रखना चाहिए जहाँ पर हम खाना बनाते हैं, खाते हैं या फिर स्टोर करते हैं। इन जगहों में डाइनिंग टेबल, पेंट्री, किचन और fridge शामिल है। सबसे ज़्यादा refrigerator यानी कि fridge में आसानी से cockroach हो जाते हैं, क्योंकि cockroach मूल रूप से हरी सब्जियाँ और मांस को खाते हैं। ये तमाम चीज़ें उन्हें आसानी से fridge में मिल जाती है, इसलिए वो बार-बार अपना डेरा fridge में डाल लेती है। क्या आपके भी fridge में बार-बार cockroach हो जाते हैं? तो इस बात से बिल्कुल परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। आज की इस वीडियो में घरेलू उपाय हम आपके साथ साझा करने जा रहे हैं, जिसे अपनाकर आप इन तिलचट्टों से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। साथ ही इन घरेलू उपायों को आजमा कर जो है आप हमेशा के लिए, मतलब यहाँ तक कि दोबारा जो cockroach है वो आपके fridge में आएँगे ही नहीं। तो आपको ध्यान रहना है कि इनमें से किसी भी उपाय को आजमाने से पहले अपने सभी खाद्य पदार्थों को refrigerator से हटा देना है। बोरिक पाउडर तिलचट्टों यानी कि cockroach को जड़ से ख़त्म करने का प्रभावशाली तरीका है, लेकिन अपने भोजन आसपास boric acid का इस्तेमाल करते समय आप जो है उसको भोजन को हटा दीजिए। आपको थोड़े जो है सावधानी रखने की आवश्यकता इस टाइम पे पड़ेगी, क्योंकि ये एक कार्बनिक पदार्थ नहीं है बल्कि एक अकार्बनिक कीटनाशक है जो कि cockroach को खाने या फिर इधर-उधर जाने से रोकता है। इसके लिए आप refrigerator के कोनों में जहां वे छिपे रहते हैं boric acid की पतली परत को डाल दीजिए, या फिर एक कटोरी में एक बड़ा चम्मच बोरिक पाउडर, एक बड़ा चम्मच दूध और आधा बड़ा चम्मच गेहूं का आटा मिलाकर घोल बना लीजिए। फिर अच्छी तरीके से उसे मिलाकर जहाँ जहाँ पर आपको लगता है कि cockroach छिपे हुए हैं वहीं वहीं पर उसे थोड़ा थोड़ा डाल दीजिए। इस नुस्खे को आपको हर दो तीन महीने में दोहराना है। आप देखोगे कि आपके fridge में कभी भी cockroach नहीं दिखेगा। तो दूसरा तरीका है बेकिंग सोडा और चीनी का। लगभग हर घर में मिलने वाली सबसे आसानी से उपलब्ध सफाई सामग्री में से एक चीज़ है बेकिंग सोडा, क्योंकि ये प्राकृतिक में अम्लीय है और कीड़ों को आसानी और प्रभावी ढंग से मारता है और हटाता भी है। आपके fridge में से cockroach को भी आसानी से ख़त्म कर देगा। आप एक कटोरी में एक बड़ा चम्मच बेकिंग सोडा और एक चम्मच सफ़ेद चीनी मिलाएं और एक घोल तैयार कर लें। अब इस घोल को एक स्प्रे बोतल में भर लें और cockroach से प्रभावित क्षेत्रों में इस मिश्रण को डालें। इस विधि का प्रयोग तब तक करें जब तक कि सभी cockroach आपके refrigerator से दूर ना हो जाएं। तो तीसरा और आखिरी तरीका बता रहे हैं जिसमें आपको इस्तेमाल करना है तेज़पत्ते का। तेज़पत्ता आमतौर पे हर भारतीयों के घर में आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि अधिकांश भारतीय व्यंजन जैसे समोसा है या फिर जो जो भी चीज़ें बनाती हैं उसमें हम इस्तेमाल करते हैं। cockroach के लिए तेज़पत्ते की गंध को सहन करना मुश्किल होता है, इसलिए आप इसका उपयोग cockroach को से छुटकारा पाने के लिए कर सकते हैं। आपको बस पाँच से सात तेज़पत्ते लेने हैं, इसे अपने हाथों में कुचलना है और cockroach के सभी संभावित प्रवेश बिंदुओं पर रखना है। हर बार जब आप उन्हें आते हुए देखें तो इसे दोहराएं और कुछ ही हफ्तों में cockroach से जो है आप आसानी से छुटकारा पा जाएंगे। वो cockroach जो है आपके fridge को छोड़कर भाग जाएंगे।